प्रिय छात्रों, व्यावसायिक अध्ययन कक्षा बारहवीं की इकाई चार अध्याय छः के अंतर्गत हम देखेंगे। अध्याय का नाम है नियोजन, प्लानिंग जिसको हम बोलते हैं, प्लान। यहाँ हम देखेंगे नियोजन का अर्थ क्या है, उसकी परिभाषाएँ क्या हैं, नियोजन की विशेषता क्या है, नियोजन के उद्देश्य क्या हैं और उसका महत्व क्या है, साथ ही नियोजन की प्रक्रिया या उसके तत्व कौन-कौन से हैं। तो यहाँ हमारे सामने जो नियोजन शब्द है ये योजना से जुड़ा हुआ है। सामान्य तौर पर हम जब भी किसी कार्य को करते हैं तो हमारे दिमाग में उस कार्य को करने की एक योजना तैयार होती है। इस योजना के विभिन्न चरण होते हैं, विभिन्न क्रम होता है कि वो कार्य किस प्रकार से पूरा किया जाता है। तो नियोजन की प्रक्रिया जब भी अपनाई जाती है या कभी भी हम कोई योजना तैयार करते हैं तो उसके सबसे पहले हमारे सामने क्या होता है, वो लक्ष्य होता है या उद्देश्य होता है। तो नियोजन की जो प्रक्रिया अपनाई जाती है हमेशा वो लक्ष्य या उद्देश्य को ध्यान में रखकर की जाती है। हम जिस स्थान पर हैं और हम जिस स्थान पर पहुंचना चाहते हैं, तो जिस स्थान पर हैं और जिस स्थान पर पहुंचना चाहते हैं, इनके बीच की जो दूरी है उस दूरी को हम नियोजन के माध्यम से पूरा करते हैं। तो यहाँ हम जानेंगे वास्तव में कि नियोजन का अर्थ क्या है। हम देखते हैं परिभाषा में नियोजन आशय किसी भी कार्य को करने के उसके बारे में विचार करने के उपरांत उस कार्य को करने के लिए एक योजना तैयार करने से उस कार्य को करने में सफलता प्राप्त होने की संभावना अधिक होती है। तो जब भी हम किसी कार्य के बारे में विचार करते हैं तो विचार करने के उपरांत उस कार्य को करने के लिए हम एक मानसिक रूप से दिमाग में अपनी एक योजना तैयार करते हैं। तो जब हम एक योजना बना लेते हैं तो निश्चित है कि उस कार्य को करने में हमें सफलता पूर्ण स्वतंत्र संभावना जो होगी। अब यदि हम बिना योजना के किसी कार्य को करें तो निश्चित है कि कार्य की पूर्णता पर निश्चय संदेह होगा। तो जरूरी है कि जब भी हम कोई कार्य करें तो उसकी एक योजना तैयार कर लें। अब यहाँ पर हम बात करते हैं व्यवसाय की। तो जब भी हम व्यवसाय की बात करते हैं तो जैसा हम जानते हैं व्यवसाय में हमेशा जोखिम होता है। ऐसी स्थिति में व्यवसाय संचालन में योजना का महत्व बढ़ जाता है। तो व्यवसाय में हमें किस प्रकार से व्यवसाय का संचालन करना है, इसके लिए हमें एक प्रॉपर व्यवसाय से जुड़ी हुई योजना बनानी होती है।
व्यवसाय से संबंधित भविष्य में क्या करना है, कैसे करना है, कब करना है, साधन क्या होंगे, साधनों का उपयोग कैसे होगा, साधन प्राप्त कैसे होंगे, इन सब बातों पर विचार करना होता है। इन्हें विचार कर योजना तैयार की जाती है। वास्तव में योजना का संबंध जो है भविष्य से है। इसी कारण योजना एक बौद्धिक प्रक्रिया कहलाती है। तो यहाँ हम परिभाषा देखते हैं, नियोजन का अर्थ क्या है, उसकी परिभाषा क्या है। नियोजन भावी कार्यक्रम की एक क्रमबद्ध रूपरेखा है। इसका आशय उपक्रम के उद्देश्यों की पूर्ति हेतु एक निश्चित कार्यक्रम तैयार करना और कार्यविधि को निश्चित करना है। तो नियोजन क्या है? जो कार्यक्रम हमें, भावी कार्यक्रम जो हमारे सामने है, जिस कार्यक्रम को हमें पूरा करना है, उसकी एक क्रमबद्ध रूपरेखा है, जिसका आशय क्या है? हमारा उद्देश्य की पूर्ति करना है और एक निश्चित कार्यक्रम तैयार करना है और कार्यविधि को निश्चित करना है। यहाँ पर कुंट जो और डैनियल के अनुसार कहा है, नियोजन द्वारा ये पहले से निश्चित कर लिया जाता है कि क्या कार्य किया जाए, कैसे किया जाए, कब किया जाए तथा इसे कौन करेगा। हम जिस स्थान पर हैं और जिस स्थान पर पहुंचना चाहते हैं उसके अंतर को पाटने का जो कार्य है वो नियोजन के द्वारा किया जाता है। यहाँ आप देख रहे हैं ए से बी बिंदु तक पहुंचने के लिए यदि हम ए अपने स्थान पर हैं, बी तक पहुंचना चाहते हैं, तो इसके लिए हम कुछ कार्य योजना तैयार करेंगे कि हम बी बिंदु तक किस प्रकार से पहुंच सकते हैं। तो यहाँ पर हम देखते हैं कि हम जिस स्थान पर हैं और जिस स्थान पर पहुंचना चाहते हैं उसके अंतर को पाटने का कार्य नियोजन द्वारा किया जाता है। एलन ने कहा है, नियोजन भविष्य को पकड़ने के लिए बनाया गया एक पिंजरा है। भविष्य कैसा है? अनिश्चित है, लेकिन भविष्य में कौन सी ऐसी स्थितियां हो सकती हैं जिनको हम पूर्व से ही पूरा करने के लिए तैयार रहें। तो उस भविष्य को में होने वाली अनिश्चितताओं को हम कैसे निश्चितता में परिवर्तित कर सकते हैं, ये हम योजना के माध्यम से पूरा कर सकते हैं। इसलिए कहा है कि नियोजन भविष्य को बनाने के लिए, पकड़ने के लिए बनाया गया पिंजरा है। तो यहाँ हम देखते हैं कि नियोजन क्या है, एक बौद्धिक मानसिक प्रक्रिया है जिसके माध्यम से हम सर्वप्रथम जो भविष्य में होने वाली घटनाएं हो सकती हैं उनका हम क्या करते हैं, पूर्वानुमान लगाते हैं और फिर ये तय करते हैं कि जो भविष्य में घटित होने वाली घटनाएं या ऐसी स्थितियां हो सकती हैं तो वहाँ पर वांछित लक्ष्य और उद्देश्य को प्राप्त करने के लिए हमें भविष्य में कौन सा रास्ता किस प्रकार से अपनाना पड़ेगा।
साथ ही हमें सभी संभव तरीकों पर भी विचार करना होगा। जो भी हमारे पास विकल्प हैं, उन विकल्पों को हम सामने रखकर उनमें से सर्वोत्तम विकल्प का चुनाव करते हैं। तो ये था नियोजन क्या है, नियोजन की परिभाषा क्या है। यहाँ हम देखेंगे नियोजन की विशेषताएँ। नियोजन की विशेषताएँ क्या क्या हैं? तो नियोजन एक बौद्धिक प्रक्रिया है। हम देखते हैं योजना बनाते समय हमारे साथ बहुत सारे विकल्प होते हैं, बहुत सारे रास्ते होते हैं, मार्ग होते हैं। हम उनमें से कुछ बेहतर मार्ग का चुनाव करते हैं। तो जब हम चुनाव की बात आती है तो यहाँ पर एक बौद्धिक प्रक्रिया कार्य करती है जो दूरदर्शी विवेक, बुद्धि, ज्ञान एवं अनुभव पर निर्भर है। इसके लिए अति विशिष्ट होना आवश्यक है जिसे सामान्य व्यक्ति नहीं कर सकता। इसलिए कहा गया कि नियोजन एक बौद्धिक प्रक्रिया है। दूसरा है भावी अनिश्चितताओं का पूर्वानुमान। नियोजन में भविष्य में घटित होने वाली घटनाओं का पूर्वानुमान लगाया जाता है, जिससे भावी लक्ष्यों को प्राप्त करने में आने वाली कठिनाइयों का पता चल सके, जिससे पूर्व से ही सतर्क रहा जा सके। तो यहाँ हम देखते हैं कि भविष्य में ऐसी कौन सी भावी अनिश्चितताएँ हैं, जो घटनाएँ हैं, उनका हम पूर्वानुमान लगा लें और जो भविष्य में आने वाली कठिनाइयाँ उनको हम पूर्व से ही के लिए सतर्क रह सकें। अब यहाँ पर लक्ष्य व उद्देश्य पर बल, जो भी हम नियोजन की प्रक्रिया को अपनाते हैं तो यहाँ पर सबसे पहले हमारा लक्ष्य या उद्देश्य होना चाहिए। तो लक्ष्य या उद्देश्य को प्राप्त करने के लिए नियोजन क्या है, हमारा मार्गदर्शक है। अतः नियोजन के लिए उद्देश्य का निर्धारण करना आवश्यक है। जब तक उद्देश्य नहीं होगा, नियोजन नहीं होगा। फिर सर्वव्यापकता, नियोजन सर्वव्यापी है, हर स्थान पर यह पाया जाता है, चाहे वो व्यावसायिक संगठन हो, गैर व्यावसायिक संगठन हो, इन सबके प्रत्येक स्तर पर इसका उपयोग किया जाता है। वास्तव में नियोजन का उत्तरदायित्व जो है प्रत्येक कार्य क्षेत्र में विभागीय प्रबंधकों तथा पर्यवेक्षकों सहित सभी का है। तो ये कैसा है, सर्वव्यापी है। फिर समन्वय, नियोजन का जो कार्य है उपक्रम स्तर के साथ विभागीय स्तर पर भी होता है, अर्थात संपूर्ण शीर्ष स्तर से लेकर निचले स्तर तक सभी स्तरों पर जो है समन्वय का ये कार्य करता है। नियोजन विभिन्न विभागों की योजना, उपक्रम की योजना के भी भाग होते हैं। इन विभागीय योजना में आपस में समन्वय स्थापित करना नियोजन की सफलता के लिए आवश्यक होता है। इसके पश्चात हम देखेंगे सतत प्रक्रिया। तो नियोजन कैसी है, एक अनवरत रूप से चलने वाली सतत प्रक्रिया है। व्यवसाय में समय समय पर संसाधन स्थितियाँ परिवर्तित होती रहती हैं, अतः आवश्यकता पड़ने पर योजना कार्यविधि में परिवर्तन करना पड़ता है। नियोजन तब तक चलता रहता है जब तक कि उपक्रम का अस्तित्व रहता है। तो यहाँ पर हम देखते हैं कि नियोजन जो है सतत अनवरत रूप से चलता रहता है। फिर नियोजन जो है प्रबंध का प्राथमिक कार्य, ये सबसे इंपॉर्टेंट है, ये ऑब्जेक्टिव में आता है। नियोजन जो है प्रबंध का प्रथम कार्य है। नियोजन के बिना संगठन, समन्वय, नियंत्रण, अभिप्रेरण जैसे प्रबंध कार्य ना तो प्रारंभ हो पाते हैं और ना ही पूरे किए जा सकते हैं। अतः नियोजन जो है प्रबंध का प्रथम कार्य है। तो यहाँ हमने देखा कि नियोजन की विशेषता क्या है। मुख्य रूप से ये बौद्धिक प्रक्रिया है, साथ ही ये प्रथम कार्य है। भावी अनिश्चितताओं का पूर्वानुमान इससे लगा सकते हैं। लक्ष्य उद्देश्य पर बल दिया जाता है, सर्वव्यापी है, समन्वय और ये एक सतत प्रक्रिया है। तो नीचे कट। <clears throat> नियोजन के उद्देश्य क्या है? एक व्यावसायिक उपक्रम में नियोजन के जो प्रमुख उद्देश्य हैं वो उपरोक्त निम्नानुसार हैं। जैसे नंबर एक है भावी रूपरेखा। नियोजन का जो प्रमुख उद्देश्य है किसी भी कार्य को करने के लिए स्पष्ट रूपरेखा को तय कार्य को विधि पूर्वक करने की ओर संकेत करता है तथा उसका किस प्रकार से कार्य को करना है उसकी ओर निर्देशित करता है, ताकि वह कार्य जो है शीघ्रता से और सर्वश्रेष्ठ ढंग से पूरा कर सके। तो ये क्या है? भावी रूपरेखा। तो इसका उद्देश्य क्या है कि जो कार्य हमारे सामने है वो कार्य किस प्रकार से होगा, उस कार्य की पूर्णता किस प्रकार होगी, उसके संबंध में एक रूपरेखा तय की जाती है, योजना तैयार की जाती है। तो पहला उद्देश्य है भावी रूपरेखा। दूसरा पूर्वानुमान लगाना। नियोजन का जो उद्देश्य है वो भविष्य के परिणामों का पूर्वानुमान लगाना है, अर्थात व्यवसाय में आज हम किस स्थिति में हैं और व्यवसाय में हम किस स्थिति में पहुंचना चाहते हैं, या वर्तमान का उत्पादन क्या है और लक्षित उत्पादन क्या होना चाहिए। तो जो परिणाम है उसका हम क्या लगाते हैं? पूर्वानुमान लगाते हैं। नियोजन वास्तव में भविष्य में होने वाली क्रियाओं के पूर्ण अनुभव के आधार पर पूर्वानुमान लगाना ही है। अतः नियोजन वर्तमान का होता है, लेकिन वो भविष्य के परिणामों से जुड़ा होता है। इस प्रकार से नियोजन का उद्देश्य जो है भविष्य के परिणामों का पूर्वानुमान लगाना है। फिर देखते हैं हम संसाधनों का अनुकूलतम विवरण। प्रत्येक व्यावसायिक उपक्रम में संसाधन सीमित होते हैं तथा लक्ष्यों को प्राप्त करने के लिए विभिन्न यह एकता नियमन पर अपना अधिकार बनाना चाहते हैं। तो यहाँ पर ऐसी दशा में नियोजन का उद्देश्य उन संसाधनों का अनुकूलतम ढंग से वितरण तथा प्रयोग करना होता है। एक मिनट कट कर दो यार ये।
यहाँ हम देखेंगे नियोजन के उद्देश्य क्या है। तो व्यवसायिक उपक्रम में नियोजन के प्रमुख उद्देश्य हम सामने देखते हैं, जिसमें नंबर एक है भावी रूपरेखा। तो किसी भी नियोजन का उद्देश्य जो किसी कार्य को करने के लिए स्पष्ट रूपरेखा को तय कार्य को विधि पूर्वक करने की ओर संकेत करता है तथा उसका किस प्रकार से कार्य उसको करना है उसकी ओर निर्देशित करता है, ताकि वह कार्य को शीघ्र और श्रेष्ठ ढंग से पूर्ण कर सके। तो यहाँ पर स्पष्ट है कि किसी भी कार्य को करने के संबंध में जो स्पष्ट रूपरेखा है वो किस प्रकार की होगी, ये नियोजन का उद्देश्य होता है। दूसरा हम देखते हैं भावी पूर्वानुमान लगाना। नियोजन का जो उद्देश्य है भविष्य के परिणामों का पूर्वानुमान लगाना है। चूंकि भविष्य कैसा है, अनिश्चित है, लेकिन भविष्य में क्या हो सकता है तो उसका हम अनुमान लगा सकते हैं। नियोजन के माध्यम से वास्तव में भविष्य में होने वाली क्रियाओं के पूर्व अनुभव के आधार पर पूर्वानुमान लगाना ही है। चूंकि नियोजन वर्तमान का होता है, लेकिन वह भविष्य के परिणामों से जुड़ा होता है। तो दूसरा उद्देश्य जो है कि भविष्य के परिणामों का पूर्वानुमान लगाना। फिर संसाधनों का अनुकूलतम विवरण वितरण। प्रत्येक व्यवसायिक उपक्रम में संसाधन कैसे होते हैं, सीमित होते हैं तथा उन लक्ष्यों को प्राप्त करने के लिए विभिन्न विभाग उन पर अपना अधिकार बनाना चाहते हैं। ऐसी दशा में नियोजन का उद्देश्य उन संसाधनों का अनुकूलतम ढंग से वितरण तथा प्रयोग करना होता है। इसी के साथ भावी आवश्यकताओं को ध्यान में रखकर संसाधनों का विकास करना ही नियोजन का यहाँ पर उद्देश्य है। तो यहाँ हम देखते हैं कि संसाधनों का जो वितरण है वो कैसा हो, अनुकूलतम हो। ये कार्य नियोजन के माध्यम से ही पॉसिबल होता है। फिर क्रियाओं में एकता पैदा करना। नियोजन का जो उद्देश्य है वो संस्था की विशिष्ट क्रियाओं में एकता पैदा करता है, सामंजस्य पैदा करता है। यह एकता नीतियों के क्रियान्वयन के माध्यम से पैदा होती है। तो नियोजन जो है सभी क्रियाओं में बराबरी से किया जाता है। यहाँ पर इससे क्या होता है, क्रियाओं में एकता पैदा होती है। फिर विभिन्न प्रबंध के कार्यों में सहायता। नियोजन यहाँ पर विभिन्न प्रबंधकीय कार्य जो भी हैं, संगठन से जुड़े हुए, नियुक्ति से जुड़े हुए, निर्देशन या नियंत्रण, सभी प्रबंधकीय कार्यों को सही ढंग से संपन्न कराने में मदद करता है। फिर अंत में प्रबंध में मितव्ययिता। चूंकि नियोजन के माध्यम से कार्य जो है विधिवत ढंग से पूरा किया जाता है। तो यहाँ पर प्रॉपरली योजना के अनुसार कार्य होने से इसके परिणाम स्वरूप जो योजना फॉलोअप हो रही है, उससे होने वाला जो कार्य है, वो पूर्ण बचत के साथ, मितव्ययिता के साथ पूर्ण ढंग से होता है। तो यहाँ पर हम देखते हैं कि नियोजन के जो उद्देश्य क्या है, वो भावी रूपरेखा, पूर्वानुमान लगाना, संसाधनों का अनुकूलतम वितरण, क्रियाओं में एकता पैदा करना, विभिन्न प्रबंध के कार्यों में सहायता, प्रबंध में मितव्ययिता। नियोजन का महत्व क्या है, ये हम निम्न निम्न बिंदुओं के आधार पर जानेंगे कि नियोजन का क्या महत्व है। या हम देखते हैं भावी अनिश्चितताओं में कमी। भविष्य जो है अनिश्चित एवं परिवर्तनशील होता है और यदि भविष्य में होने वाले परिवर्तनों का अनुमान न लगाया जाए तो उन परिवर्तनों से निपटने के लिए यदि पूर्व से योजना तैयार न की जाए तो उपक्रम के लक्ष्य उद्देश्य को प्राप्त करना क्या होगा, कठिन हो जाएगा। अतः भविष्य में होने वाली अनिश्चितता को निश्चितता में बदलने में नियोजन का महत्वपूर्ण स्थान है। तो भावी अनिश्चितताएँ क्या हैं भविष्य की, भविष्य में लक्ष्य या उद्देश्य में किस प्रकार से प्राप्त करना है, ये अनिश्चितता को निश्चितता में बदलने का कार्य नियोजन का है। इसके पश्चात हम देखेंगे <clears throat> लागत में कमी। नियोजन के कारण जो है उच्च प्रबंधकों को संस्था के साधनों की जानकारी हो जाती है। संसाधनों का उपयोग किस प्रकार से किया जाना है, इस संबंध में प्लानिंग विधिवत की जाती है। उन सभी साधनों का सदुपयोग किया जाता है जिससे अपव्यय पर रोक लग जाती है। इस प्रकार उत्पादन लागत व संस्था की संचालन लागत में कमी आती है। तो दूसरा महत्व है लागत में कमी। इसके पश्चात प्रभावपूर्ण संगठन। नियोजन के अंतर्गत उपक्रम के उद्देश्य को प्राप्त करने के लिए ऐसी कार्यविधि का चयन किया जाता है जिस पर चलकर संगठन को अपना लक्ष्य प्राप्त करना आसान होता है, क्योंकि संगठन के अंतर्गत जो भी कार्य किए जाते हैं वे कल्पना या संयोग के आधार पर न होकर ठोस, व्यवस्थित, विचारित योजना के आधार पर होते हैं। तो यहाँ पर प्रभावपूर्ण संगठन, <clears throat> इसके बाद टकराव को कम करना। यहाँ पर उपक्रम में विपणन, उत्पादन, वित्त आदि क्रियाओं में समन्वय स्थापित किए बिना लक्ष्य प्राप्त नहीं किए जा सकते। इन विभिन्न क्रियाओं में एकता व समन्वय स्थापित करने का कार्य नियोजन के द्वारा ही किया जा सकता है। यहाँ यह ध्यान रखा जाता है कि किसी कार्य की पुनरावृत्ति न हो तथा विभिन्न क्रियाओं के बीच टकराव की स्थिति उत्पन्न न हो। इस प्रकार से नियोजन सभी व्यावसायिक क्रियाओं को एक क्रम में बांधकर एकता व समन्वय की भावना पैदा करता है।
इसके पश्चात ईमानदारी व निष्ठा। यहाँ हम देखते हैं एक अच्छी योजना के अंतर्गत नियोजन उपक्रम के कर्मचारी को यह बताता है कि संस्था के उद्देश्य क्या हैं, उन्हें कैसे पूरे करना है व उद्देश्य प्राप्ति में उनकी क्या भूमिका है। तो यहाँ पर उद्देश्य पर कर्मचारियों का ध्यान केंद्रित किया जाता है। तो जब यहाँ पर कर्मचारियों को लगता है कि जो ये कार्य उनके द्वारा किया जा रहा है वो विधिवत प्लानिंग सहित है और उस पर उनकी भूमिका महत्वपूर्ण है तो इससे उनके मन में कार्य को करने के प्रति निष्ठा जागृत होती है और वो ईमानदारी के साथ उस कार्य को करता है। फिर आत्मविश्वास व अभिप्रेरणा में वृद्धि, एक अच्छी योजना होने से संगठन के प्रत्येक स्तर पर कर्मचारी की सहभागिता को प्रोत्साहित करती है। तो एक अच्छी योजना में कार्य करने से कर्मचारियों के मन में कार्य के प्रति आत्मविश्वास बढ़ता है, वह उसके कार्य के प्रति वो प्रोत्साहित होते हैं, अभिप्रेरित भी होते हैं। फिर अंत में उपक्रम का विकास और विस्तार। तो यहाँ पर हम देखते हैं कि जब विधिवत प्रॉपर योजना के अनुसार कार्य होता है, लक्ष्य और उद्देश्य को ध्यान में रखकर योजनाएँ भली भांति तैयार की जाती हैं, तो इसमें एक अच्छी विधिवत व सुलझी योजना से उपक्रम का जो विकास और विस्तार है वो तेजी से और शीघ्रता के साथ बेहतर ढंग से होता है। तो यहाँ हमने जाना कि नियोजन का महत्व क्या है, जिनमें भावी अनिश्चितता में कमी, लागत में कमी, प्रभावपूर्ण संगठन, टकराव को कम करना, ईमानदारी व निष्ठा, आत्मविश्वास व प्रेरणा में वृद्धि और उपक्रम का विकास और विस्तार।